आम आदमी पार्टी के बागी विधायक सुक्पाल सिंग खेहरा ने आज एडी द्वारा उनके ठिकानों पर किये गए च्छापों पर आपत्ती जताई उन्होंने चंडीगर में मीडिया से रूबर होते हुए कहा कि छापे उनके राजनीतिक भविश्य को कलंकित करने के लिए किये गए थे खेहरा ने कहा कि वह किसानों के संघर्ष के कटर समर्थक थे जिसके कारण केंदर सरकार जान बूच कर उन्हें निशाना बना रही थी खेहरा ने कहा कि एडी को उनके खातों की जांच के दौरान कुछ भी नहीं मिला हलाकि सच्चाई ये है कि उन्होंने कहा है कि केवल 3 करोड रुपे का रिन अतिरिक्त आये है उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें विदेश से कोई फंड नहीं मिला उन्होंने ये भी कहा कि ड्रग मनी के आरोप भी पूरी तरह से जूटे हैं खेरान इस पश्ट किया कि मीडिया रिपोर्टों में कोई सच्चाई नहीं है, कि वह कॉंग्रेस पार्टी में शामिल नहीं होंगे. इस नजरिये रिनाल, एडी ने ना सिरफ पहला साड़े दुक्ते रीड कीते, पर उस तो बाद जड़ा, असी हाई कोट गे हैं, वोदे रिस्पॉंस में जड़ा काल एफेड़ेविट फाइल किता, कि इस नू मैं एक बंडल ओव लाइज, इट्स अ कॉक अन बुल स्टोरी, आई ट्रैश, डिबंक, एवरीथिंग, और मैंनों अफ्सोस है के बड़े-बड़े-बड़े अख़वाराण ने, अद्दा-द्दा सफा, पूरा अद्दा-द्दा सफा, साड़े एस उल-जलूल जेडी कहानी मनाई हो दे होते, साड़े खलाफ दिते कहिया ने ता, एवी भी नी मुनास्ब समझा भी अना दा, रियक्शन ही ले लिया थी, मैं उमीद करना कि जड़ा प्रिंट मीडिया वा, जड़ा रिस्पॉंसिबल मीडिया इस देश ना, ओँ अज सानू, अद्दा सफा ने ता, एक चौथा इससा पे एजदा जरूर दोएगा, ताके मैं अप अपनी सफाई दे सका, असी बेगुनाव हां, असी अर्से तो मैं ते मेरा परवार, असी प्रिष्टा चार ते, जियातियां ते, हर किसम दी बेन साफी दे खिलाफ अर्से तो लड़ दे आ रहे हैं आई डीसी फ्री, क्लब चार्जेस फ्री, और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये, अपने सपनों का घर बुप करें